මුසාවාදා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි।
මුසාවාදා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි।
दिल्ली की मीटिंग हर महीने लगती है। ये वो मीटिंग है जो बड़ी मीटिंग है, मगर आप मीटिंग कैसे करेंगे? दरअसल यहाँ जो इस समय 118 लोग हैं उन सबको मीटिंग करनी है। मीटिंग का मतलब मिलना है, क्योंकि संघ जो बनता है वो मिलने से बनता है। समण संघ का मतलब है कि समण लोग आपस में मिले। तो मीटिंग करने के लिए हजार नहीं, 500 नहीं, 200 नहीं, 100 नहीं, 50 नहीं, 25 नहीं, 10 नहीं, 5 नहीं, सिर्फ दो व्यक्तियों की आवश्यकता होती है। अगर दो व्यक्ति आपस में बात मिल जाते हैं तो मीटिंग हो जाती है। मीटिंग की इतनी शर्त है कि एक आप और एक कोई और मिल जाए तो वहां मीटिंग हो जाती है। इसलिए आपने वन टू वन यानी दो दो लोगों की मीटिंग लगानी है। कहाँ कहाँ लगानी है? बस में आपको मिल गए तो बस में बात करनी है, कार में मिल गए तो कार में बात करनी है, खाने पे कहीं गए तो वहां बात करनी है, किसी काम से गए तो वहां बात करनी है, सब्जी के वाले के पास ठेला में कुछ खरीद रहे तो वहां बात करनी है, नाई के पास गए तो वहां बात करनी है, स्कूल में गए तो वहां बात करनी है, गांव में अपने हिसाब से बहुत सरल और छोटी छोटी बात करनी है। मिलने से फायदा है, मिलने से कोई नुकसान नहीं है। यहां से शुरू करना है कि जानवर भी आपस में मिलते हैं तो उन्हें फायदा होता है। पूछेगा सामने वाला क्या फायदा होता है? उनको सुरक्षा होती है, उनकी सेफ्टी होती है, वो खाना मिल बांट के खाते हैं, वो स्वस्थ रहते हैं, उनको दवाई की आवश्यकता नहीं पड़ती जब जानवर भी इकट्ठे रहते हैं। पेड़ पौधे भी इकट्ठे रहते हैं, झुंडों में रह जाते हैं, उनके एक एक गढ़ होते हैं पूरे। जो गेहूं का जो पेड़ है वो भी अगर झुंड में ना रहेगा तो वो खड़ा नहीं रह सकता, गिर जाएगा, सड़ जाएगा, गेहूं पैदा नहीं होगा। तो जो चाहे चावल का पेड़ हो, धान का हो, चाहे गेहूं का हो, चाहे बाजरा हो, चाहे मक्का हो, वो झुंड में एक साथ खड़े रहते हैं। चाहे गन्ना हो तो एक साथ बंध के रहते हैं। गन्ना को तो जब तक बांधेंगे नहीं तो फसल काम नहीं करेगी। तो सारे के सारे बंधते हैं और जो छोटी बेल होती है जिनमें अच्छे फल आते हैं उनको भी सहारा देते हैं बड़े पेड़, उनको भी संघ में लेके आते हैं। तो जब पेड़ पौधे तक संघ में आते हैं, मछलियां तक संघ में आती हैं, तो उनको सुरक्षा मिलती है, उनको सेफ्टी मिलती है, उनको प्रोटेक्शन मिलता है, उनका प्रोडक्शन होता है। तो हम तो मनुष्य हैं, हम तो बहुत पहले से इकट्ठा रहते आ रहे हैं। कब से रहते आ रहे हैं? बहुत पुराना इतिहास बंदरों से हम देख सकते हैं कि बंदरों से हम बने हैं, तो बंदर आज भी झुंड में रहते हैं। और हम में अकल आ गई तो हम अलग हो गए। यानी हम बंदरों से भी ज्यादा बेवकूफ, अपने पूर्वजों से भी ज्यादा बेवकूफ हैं कि वो आज भी झुंड में रहते हैं और अपने आप को बचाते हैं। और हम चेतना पाने के बाद भी, हम सेंसेस पाने के बाद भी, हम विजडम पाने के बाद भी, हमें बुद्धि आने के बाद भी हम बुद्धिहीन हो गए, हम बेवकूफ हो गए, अचेतन हो गए, क्योंकि हम बिखरने, अलग अलग रहने लगे और अलग अलग रहने में शान समझने लगे, इसलिए हम सारे के सारे मारे गए।
जो पुराना, बहुत पुराना जो लिखित में हमारा सबसे पहला दुनिया का जो संघ मिलता है, उसका नाम बुद्ध के नाम से पहले आता है। क्योंकि बुद्ध ने तो जो बनाया, वो चार तरह के संघ बनाए थे, जिसमें उपासक संघ, यानी हमारे जैसे साधारण लोगों का संघ, उपासी का संघ, और जो भिक्खुओं का संघ है और भिक्खुणी का, मगर उससे पहले इन सबका एक संघ होता था जिसको समण संघ बोलते थे। समण संघ इसलिए क्योंकि हम समण हैं और संघ माने सब हमारा कुनबा और सब हमारा घर, हमारा परिवार जो इकट्ठा रहता था, इसलिए समण संघ। और पूरे भारत में समण संघ के अलावा कोई संघ ही नहीं था। ये तो समण संघ से लोग सीखे कि संघ क्या होता है और इसका फ़ायदा क्या होता है। अगर संघ से फ़ायदा ना होता तो दुनिया संघ ना बनाती। सिखों ने संघ बनाया, बड़ा फ़ायदा हुआ। छोटे, थोड़े सी संख्या में थे और अभी 500 साल पुरानी बात है, उन्होंने तो अपने गुरुद्वारा का भी संघ बना रखा है, गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी बना रखी है, तो वो मालदार हो गए, वो प्रॉस्परस हो गए। उनका सबसे कमज़ोर आदमी भी हज़ारों रुपए कमा के दुकान से उठता है जो कुछ नहीं जानता, और जो जानते हैं वो ज़्यादा पैसे कमाते हैं और वो खूब खाते हैं और खूब मौज करते हैं क्योंकि संघ में रहते हैं। आपने देखा होगा आज जो सर छोटू राम जी दीन बंधु जी जाट जो हैं हरियाणा में, उनका जन्मदिन मनाया जा रहा है। क्यों मनाया जा रहा है? क्योंकि वो पढ़े लिखे थे, एलएलबी थे, और वो जगह जगह गाँव में घूम घूम कर कहते थे, अरे जाटो इकट्ठे हो जाओ ना मारे जाओगे, कोई नहीं पूछेगा। और उनकी बात को जाटों ने मान लिया। बस वो इकट्ठे हो गए तो उसका फ़ायदा ये हुआ कि वो सत्ता तक पहुँचे। तो सत्ता से चले गए तो भी नुकसान नहीं हुआ। आज के समय में उनके पास सत्ता नहीं है, मगर हरियाणा के अंदर कोई डिसीज़न उनके बिना हो नहीं सकता। उनकी आज भी पावर है क्योंकि सब कुछ उनके पास है और वो संख्या में बहुत थोड़े से हैं, इतने थोड़े से हैं कि अगर आप उनकी संख्या देख देख लोगे तो आपको ताज्जुब होगा। तो ये थोड़ी थोड़ी संख्या के लोग जब संघ में आ गए तो ये बड़ी पावर हो गए, इनके सबके घर प्रॉस्परस हो गए। इनमें कोई मजदूर नहीं है, इनमें कोई भी गंदे काम नहीं करता, इनमें कोई भी प्रताड़ित नहीं होता, इनकी कभी पिटाई नहीं होती, इनकी कभी मूछ नहीं करती, इनके कभी बाल नहीं करते, इनके कभी कपड़े नहीं फटते, इन्हें कभी कार से उतारा नहीं जाता, इन्हें कभी बस से हटाया नहीं जाता, इन्हें हर कोई अपना मकान किराए पर देता है। जो हमारे साथ एट्रोसिटीज हैं वो इनके साथ किसी के साथ नहीं होती, ना जाटों के साथ होती, ना सिखों के साथ होती, और ना ही उन लोगों के साथ होती जो संघ में है। और संघ में भारत के सब लोग हैं हमको छोड़कर, जबकि संघ हमारा था, जबकि हम संघ के मालिक थे। अगर आप इतिहास ढूंढेंगे तो आपको पाएँगे कि बुद्ध समण थे और बुद्ध ने संघ को बहुत आगे तक बढ़ाया, और ashok भी समण थे <clears throat> और ashok के बाद में जो हमारे जैसे लोग हैं वो सारे समण हैं। तो इन समण को जो टुकड़े टुकड़े किया गया है, टोटे टोटे किया गया है, अलग अलग किया गया है, वो कैसे किया गया, वो सब आपके सामने 400-500 साल पहले जब झूठी कहानियाँ बनी तब इससे पता चलता है कि कैसे <coughs> वर्ण बने और कैसे जातियों के नाम पे समण संघ के टुकड़े किए गए और समण का नाम खत्म करके श्रमण कर दिया गया। यानी नाम खत्म कर दिया ताकि हमको ये पता ना चले कि हमारा कोई संघ है, क्योंकि कोई समण संघ कहेगा, समण शब्द कहेगा तो हमें पता चलेगा समण संघ हमारा है। और फिर हम रोज सुबह शाम सुनते भी हैं संघं शरणं गच्छामि, यानी संघ की शरण में जाना है। तो हमको कह दिया कि संघ की शरण में जाना है तो खाली भिक्षुओं की संघ की शरण में जाना है। भाई भिक्षुओं के संघ की शरण में तो भिक्षु जाएँगे और भिक्षुओं की भिक्षुणी जो है उनकी संघ की शरण में तो भिक्षुणी जाएँगे, और उपासकों का संघ है उसमें उपासक लोग जाएँगे, और ये चारों मिलके उपासी का संघ, ये चारों मिलके समण संघ बनता है। तो हमें तो समण की संघ में जाना है, हम तो भिक्षु की शरण में भी जा जाएँगे, भिक्षुणी की में भी जाएँगे, उपासिका की शरण में भी जाएँगे और उपासक की शरण में भी जाएँगे। सभी शरण, क्योंकि सब समण हैं और सब हमारे परिवार का हिस्सा है। जो भिक्षु बनते हैं वो समण लोग बनते हैं, जो भिक्षुणी बनती हैं वो समण लोग बनते हैं, और बाकी हम समण साधारण व्यक्ति तो हैं ही। इसलिए समण शब्द खत्म किया गया, मगर खत्म हो नहीं सकता तो इसलिए बदल दिया गया। जो खत्म ना हो उसको बदल दो। जैसे आजकल आपने देखा होगा कि जगहों के नाम बदल जाते हैं, यानी जो शहर है उनके नाम बदल जाते हैं, जो गाँव है उनके नाम बदल जाते हैं, चीजों के नाम बदल जाते हैं, पुरानी जो मान्यता है उनके नाम बदल जाते हैं। वो नाम इसलिए बदले जाते हैं ताकि पुराना भूल जाए, और पुराना भूलेंगे तो मालिकाना हक खत्म हो जाता है। क्यों खत्म हो जाता है? जैसे यहाँ एडवोकेट सारथी हैं जो ऊना से हैं, इनका नाम सारथी और ऊना से है। अब अगर हम इनका नाम बदल के करमवीर बौद्ध कर दें तो इनकी पहचान खत्म हो जाती है, क्योंकि जो लोग इनको सारथी, एडवोकेट सारथी के नाम से जाने हैं वो करमवीर बौद्ध के नाम से जान नहीं पाएँगे, और करमवीर बौद्ध का नाम अगर हम एडवोकेट सारथी रख दें तो उनको करमवीर बौद्ध के नाम से नहीं जान जाएँगे। तो उनकी जो पचास साल पुरानी जो मान्यता है, जो लोग उनको जानते हैं, जो उनकी प्रॉपर्टी है कि लोग उनको इस नाम से जाने, वो एक साथ खत्म हो जाती है नाम बदलते ही। अब नाम का प्रचार करते रहो, हर व्यक्ति को ये बताते रहो, मेरा नाम तो एडवोकेट सारथी है, मेरा तो नाम करमवीर बौद्ध है, मेरा नाम तो सत्य प्रकाश परिहार है, मेरा नाम तो रविंद्र कुमार है। बताते रहो नाम, नाम बताने में ही उम्र निकल जाएगी और फिर लोगों को कंफ्यूजन हो जाएगा और आपका नाम खत्म हो जाएगा। ठीक ऐसे ही नाम हमारे बदले गए हैं ताकि हमारा मालिकाना हक चला जाए, क्योंकि अगर आपको ये पता चला गया कि आप समण हैं तो समण संघ के दावेदार हो जाते हैं, तो इसको कर दिया गया शर्मण। पाली में शय नहीं होता, राधा रह नहीं होता पुरानी भाषा में, मगर सारी भाषा को खत्म करने के लिए स को शय में बदला गया है और आधे रे उसमें जोड़े गए हैं ताकि वो शब्दों के अर्थ बदल जाएँ और खत्म किए जाएँ। तो क्या बदल दिया? समण के माने तो होता था राजा, समण के माने होता था मालिक, और समण के माने होता था कि हम संघ के मालिक हैं, पूरा देश हमारा है।
मगर श्रमण हमसे ये कह दिया कि आप श्रम करो, जबकि श्रम शब्द ही नहीं है। मेहनत कस को तो कामगार बोला जाता था, जो काम करता था, कम्मकार बोला जाता, कम माने कार्य होता था, कार माने करने वाला, कम्मकार यानी काम करने वाले को कम्मकार। मगर श्रम शब्द इसमें जोड़ दिया, सम को श्रम कर दिया और हमसे कह दिया कि आप श्रम माने होता है मेहनत करना और आप मेहनत करे जाओ बस। आपके बाप दादा भी मेहनत करेंगे, आपके बच्चे मेहनत करेंगे, क्योंकि आप तो हो ही श्रमिक, आप तो श्रमदान हो और श्रमदान करो और श्रमदान करो। ये सारी चीजें वहाँ जोड़ी गई और ये सारी चीजें वहाँ बताई गई। इसलिए हमको आज तक नहीं पता चला कि श्रम समण संघ के हम मालिक हैं और समण संघ हमारा है। ये बात हमको प-, ये बात हमको पता नहीं चली। और जब ये बात हमको पता चली तब हमको होश आया, हमारे तो बाप दादा ने शुरू से इकट्ठे रहे हैं और इकट्ठे होने का तो काम ही हमारा है। ये काम हमारा ही है कि हम ही इकट्ठे रह सकते हैं और कोई इकट्ठा रह नहीं सकता, क्योंकि हम तो पहले इकट्ठे थे, कुनबा हमारा समण संघ था और हम सारे के सारे समण संघ में रहते थे। ये बात बाबा साहब ने हमको बताई जब हम सोलहवां वॉल्यूम पाली में दिया, समण संघ हमारा है, प्रबुद्ध भारत हमें बनना है, प्रबुद्ध का मतलब अवकेंद्र भारत बनना है। तो हमने सभी संगठनों से ये कहा कि भाई देखो, समण संघ ये कहता है कि हम सब एक परिवार के लोग हैं, इसमें cast नहीं होती, इसमें जात नहीं होती, क्योंकि समण के समय, बुद्ध के समय कोई cast नहीं थी, वर्ण भी नहीं था, वर्ण माने रंग होता है, तो कोई ऐसा वर्ण भी नहीं था, तो हमको इकट्ठा होना चाहिए। और हमने बहुत सारे संगठनों से बात की, सब संगठनों ने यह कहा कि इकट्ठा होना चाहिए, मगर उनकी एक शर्त थी कि भाई नेता हम रहेंगे। अब उनतीस लाख संगठन हैं और उनतीस लाख संगठन जो बनाए हैं वो हमारे वेलफेयर के लिए, हमारे कल्याण के लिए बनाए हैं। और सारे लोग जितने भी उनतीस लाख संगठन बना के बैठे हुए हैं, जिनमें चार लाख एक्टिव हैं, उनमें से किसी ने भी हमसे ये नहीं पूछा क्या हम संगठन बनाएँ, क्या आपको संगठन की आवश्यकता है, क्या हम नया संगठन बना दें। मतलब धम्म के हैं, धम्मिक हैं तो लाखों संगठन हैं, राजनीतिक पार्टियाँ हैं तो लाखों हैं, सामाजिक संगठन हैं तो लाखों हैं, जो सरकारी कर्मचारी के संगठन है वो लाखों हैं, और जो हमारे प्रोफेशनल्स हैं उनके हजारों संगठन हैं। तो किसी भी संगठन बनाने ने वाले ने हमसे पूछा नहीं और संगठन इतने बना दिए। उसके बनाने का जो सबसे बड़ा कारण है वो ये है कि हम जो उनको देते हैं, हम जो उनको पैसा देते हैं, उनको मदद देते हैं, क्योंकि कोई भी संगठन ना तो फैक्ट्री का मालिक है, ना इंडस्ट्री का मालिक है, ना उसके पास कुबेर का खजाना है, और ना ही बाबा साहब उसको पैसा दे के गए हैं। वो क्या करते हैं, वो कहते हैं कि देखो संविधान खतरे में है, देखो नौकरी चली गई है, देखो सब चीज आपकी चली गई है, देखो आपकी पिटाई होती है, देखो बलात्कार आपके साथ हो गया, हम प्रदर्शन करेंगे, हम धरना करेंगे, हम आपका अधिकार सुरक्षित करेंगे। बाबा साहब ने कहा है कि कारवां पीछे नहीं जाना चाहिए, हम कारवां को रोक के रखेंगे और हम सबको जानते हैं, देखो ये हमारा दुश्मन है, इसे करना है, हमें रैली करनी है, हमें अधिवेशन करना है। इन सब नामों से वो डराकर धमकाकर इमोशनल ब्लैकमेल कर कर हमसे कहते हैं कि अब लाओ पैसा दे दो।
और हम इसलिए कि हमारे बच्चे बचे रहें, जो पैसा वो मांगते हैं हम वो पैसा उनको देते हैं। वो कहते हैं कि वहाँ मीटिंग में आना है, हम मीटिंग में जाते हैं। वो कहते हैं वहाँ प्रदर्शन में आना है, हम प्रदर्शन में जाते हैं। मगर सारे काम करने के बावजूद भी हमारे सारे अधिकार चले गए। इसका मतलब यह है कि जो हमने प्रदर्शन किए, जो हम अधिवेशन में आए और जो कुछ हुआ, उनसे हमें फ़ायदा नहीं हो रहा है। अब फ़ायदा नहीं हो रहा है, जितना फ़ायदा जागृति का होना था उतना हो लिया, अब नुकसान हो रहा है क्योंकि बाबा साहब Ambedkar के लाए हुए सारे के सारे अधिकार चले गए और संगठन रोक नहीं पाए क्योंकि संगठन इकट्ठे नहीं हो पा रहे। वो कह रहे हैं कि संगठित रहो, संगठित रहो, मगर वो खुद अपने आप को नहीं कहते कि संगठित रहो या संगठित हो जाओ या हमें संगठित होना है। तो हमने उनसे कहा कि संगठित हो जाओ, तो वो नहीं हुए। तो हमें समझ में आया कि हम मारे जाएँगे क्योंकि संगठन हमारे इकट्ठे होंगे नहीं और फिर हमारे अधिकार बचेंगे नहीं, और अधिकार सारे जा चुके हैं, हमारा रोज़गार जा चुका है, सारी फैक्ट्रियाँ, सारे ऑफ़िस बिक बिक चुके हैं, सारी प्राइवेट जो कंपनियाँ थी, प्राइवेट लिमिटेड जो थी या जो हमारे सेक्टर कॉर्पोरेशन थे वो सारे बिक चुके हैं। गवर्नमेंट अपने सारे डिपार्टमेंट सेक्टर बेच रहे हैं। अब जात को देखकर नौकरियाँ मिलनी शुरू हो गई हैं, जो लेटरल एंट्री है वो आ गई है। हमारे पास में ना फैक्ट्रियाँ हैं, ना हमारे पास दुकान है, ना हमारे पास रोज़गार है, और थोड़ा बहुत पैसा किसी ने कमाकर अपने बच्चों को इंजीनियर डॉक्टर बना भी लिया तो उन्हें अब नौकरी नहीं मिलेगी क्योंकि हॉस्पिटल बिक चुके हैं, तो जाएँगे कहाँ, इंडस्ट्री हमारे पास है नहीं। तो बच्चे मायूस हो रहे हैं और बहुत ज़्यादा मायूस हो चुके हैं। जो पढ़े हैं लिखे हैं उनको नौकरी नहीं है, ना टीचर की नौकरी है ना प्रोफेसर की नौकरी है। बच्चे हमारे पीएचडी हैं, बच्चे हमारे एलएलएम हैं, मगर उनको नौकरी नहीं है। बच्चे हमारे एमएस हैं, एमडी हैं, डॉक्टर हैं, मगर हमारे हॉस्पिटल नहीं है तो उनको काम नहीं है, दूसरे की नौकरी करनी पड़ती है। ये समस्या बहुत भारी है और अगले दस साल में तो ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। जब हमारे बच्चे पढ़ लिख के आएँगे और बेरोजगार हो जाएँगे तो हम करेंगे क्या? ये सारी समस्याएँ देखते हुए हमने जब संगठनों से कहा तो संगठन में बात नहीं बनी, मगर तभी दो अप्रैल अट्ठारह को एक घटना घटी। दो अप्रैल अट्ठारह को हमारा एक अधिकार और चला गया, एट्रोसिटीज एक्ट हमारा फिर चला गया। तो कोई नेता बचाने नहीं आया, कोई चुना हुआ प्रतिनिधि बचाने नहीं आया। तो लोगों ने कहा कि अब हम अपने आप को खुद ही बचाएँगे, और वो सारे के सारे दो अप्रैल अट्ठारह को छह घंटे के लिए इकट्ठे हो गए, सड़क पर आ गए। कुछ नहीं किया उन्होंने, सिर्फ़ वो इकट्ठे हुए, उनका एक अधिकार बच गया। तब ये बात समझ में आई कि भाई अधिकार बचाने के लिए नेता की आवश्यकता नहीं है, अधिकार बचाने के लिए किसी संगठन को पैसे देने की आवश्यकता नहीं है, अधिकार बचाने के लिए किसी की रैली में जाने की ज़रूरत नहीं है, अधिकार बचाने के लिए अधिवेशन करने की ज़रूरत नहीं है, अधिकार बचाने के लिए तो इकट्ठा होने की ज़रूरत है और एक साथ संघ में आने की ज़रूरत है, और बिना सोचे समझे और बिना किसी लांग लपेट के और बिना किसी इस बात के कि ये संगठन वैसा है वैसा है, उन सबको छोड़ते हुए परिवार में और संघ में आना है। जैसे दो अप्रैल अट्ठारह को संघ में आ गए, छह घंटे के लिए संघ बनाया था तो एक अधिकार बच गया। अगर बारह घंटे के लिए संघ बचा देते तो दो अधिकार बच जाते, और अगर पूरे हमेशा के लिए एक संघ बना लेते, जीवन भर का एक संघ बना लेते तो कोई अधिकार जाता ही नहीं। किसी की हिम्मत ही नहीं जो आपको अधिकार चला जाए, किसी की हिम्मत नहीं जो आपको आँख दिखा दे, किसी की हिम्मत नहीं जो आपकी पिटाई कर दे, किसी की हिम्मत नहीं जो आपकी बेइज्जती कर दे, क्योंकि जो इकट्ठे रहते हैं उनकी संविधान बात मानता है, सरकार उनकी बात मानती है। सर, सरकार को ये पता होता है कि ये लोग इकट्ठे हैं, संविधान को ये पता होता है कि ये लोग इकट्ठे हैं, और इकट्ठे हो जो लोग होते हैं वो जुल्म करते हैं, उन पर होते नहीं है। आपने देखा होगा कि जो जो लोग इकट्ठे हैं वो जुल्म करते हैं और उन पर करते हैं जो लोग बिखरे हुए हैं। ये ठीक जंगल का कानून और प्राकृतिक और नेचुरल कानून है कि जंगल में जो जानवर बिखरा रहेगा, जो अलग रहेगा, उसके दूसरे जानवर मार देंगे, उसका शिकार कर देंगे, और जो जानवर झुंड में रहेंगे वो शिकार करते हैं उल्टा, उनका शिकार नहीं होता, क्योंकि उनकी भीड़ देख के वो तो जिधर चलते हैं जानवर सारे के सारे, उनके पैरों के तले जो आ जाता है वो रौंद के मार देते हैं उसको। अगर सांडों के और गायों के पैरों के तले हाथी आ जाए, शेर आ जाए, कुछ भी आ जाए और बहुत बड़ा झुंड हो, तो वो भाग जाते हैं छोड़ के। उन्हें पता है कि ये भीड़ है, एक को मारेगा, दो को मारेगा, मगर इतने सारे को नहीं मार सकता, अनंत उसे मरना होगा, चाहे कितना बड़ा जानवर हो। इसलिए उनके रास्ते में कोई नहीं आता। और शेर जैसे जानवर खूंखार भी उनसे डरते हैं, क्योंकि वो झुंड में रहते हैं। सिर्फ उनके पैरों की पदचाप ही काफी होती है, उससे ही जमीन हिल जाती है। अगर हम सारे इकट्ठे हो जाते हैं तो इकट्ठे होने की आवाज ही काफी है, संघर्ष करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। एक बार संख्या बतानी है कि हम सब संघ में आ गए हैं तो 120 करोड़ लोग हैं जो हम समण हैं। मगर अगर 120 करोड़ भी इकट्ठे नहीं होते हैं तो कम से कम जो बाबा साहब के अनुयायी हैं और जो 30 परसेंट, जो 30 करोड़ लोग हैं, अगर वो भी इकट्ठे हो जाते हैं, वो भी बहुत बड़ी संख्या है। वो भी इतनी बड़ी संख्या है कि अगर वो इकट्ठे हो जाते हैं तो भी उनका हमेशा के लिए कल्याण हो जाएगा। सरकार में 30 लाख करोड़ का बजट होता है, वो अपना हिस्सा ले सकते हैं। 30 लाख करोड़ में से उनको आराम से सात लाख, सात, छह, सात, आठ लाख करोड़ रुपया उनके बजट का उन्हें मिलेगा। उनकी यूनिवर्सिटियां खुल सकती हैं, यूनिवर्सिटी अलग बन सकती हैं, सड़कें बन सकती हैं, घर बन सकते हैं, रोजगार बन सकते हैं, पब्लिक सेक्टर यूनिट बन सकती हैं, जो चाहे वो बन सकते हैं। मगर इस सब के लिए इकट्ठा होना पड़ेगा। अगर आप इकट्ठे नहीं होंगे तो संविधान आपकी मदद नहीं कर सकता। संविधान कहता है जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी संविधान में हिस्सेदारी, उसकी उतनी देश में हिस्सेदारी। और ये हिस्सेदारी के लिए आपको ये बताना पड़ेगा संविधान को कि आप इकट्ठे हैं, और इकट्ठे होने में कोई पैसा नहीं लगता। समण संघ कोई पैसा नहीं मांगता पब्लिक से, और ना ही कभी मांगेगा, क्योंकि इकट्ठे होने के लिए करना क्या है। आपने अगर 10 लोगों की मीटिंग लगानी है तो अपना अपना खाना लेके आइए। आपने अगर दूसरे शहर में जाना है मीटिंग करने के लिए तो एक कार में 5 लोग बैठ जाइए और बराबर बराबर पैसा दीजिए। ये समण संघ का नियम है।
आपने अगर चार लोग बैठे हैं कहीं तो आप बैठ के बात कीजिए, पानी पीजिए, चले जाइए, वहाँ चाय नाश्ता उड़ाने की ज़रूरत तो नहीं है, वो अपने घर में आके खाइए। पैसा कहीं लगता ही नहीं है, इकट्ठा होने के लिए किसी पैसे की आवश्यकता नहीं है। इसलिए वी द पीपल समण संघ, और जो पुराना समण संघ था वो भी कभी किसी से पैसे नहीं लेता था, इसलिए ये भी पैसे नहीं लेगा, क्योंकि ये वही समण संघ है जो बुद्ध से पहले था। कुछ लोग कह सकते हैं बुद्ध से पहले समण संघ कहाँ था, इसलिए था कि ज़िक्र आता है इतिहास के अंदर कि एक बार समण संघ ने बुद्ध को पनिशमेंट दी थी, इस बात के लिए उनको दंड दिया था कि उन्होंने समण संघ की बात नहीं मानी। तब वो सिद्धार्थ गौतम थे, बुद्ध नहीं हुए थे। उन्होंने संघ के सिद्धांत के जो संघ का नियम था उसके विरुद्ध में वो चले गए थे, इसलिए उनको पनिशमेंट मिली। उस पनिशमेंट में इतनी तगड़ी पनिशमेंट थी कि उनको साक्य जो कुनवा था, साक्य जो पूरा पूरा घर था, जो पूरा कपिल वस्तु था, वो छोड़ना पड़ा और वहाँ से उन्हें एक तरह से उनको देश निकाला मिला वहाँ पे, जो उन्होंने बाहर जाके बिताया। तो संघ में बहुत बड़ी ताकत होती है और संघ कभी राजनीति में जाता नहीं। दुनिया का कोई भी संघ कभी राजनीति में नहीं जाता और खासतौर से जो समण संघ हमारा है वो कभी राजनीति में नहीं जाता और वो कभी जाएगा भी नहीं। और इसकी मेंबरशिप भी कहीं लिखित में नहीं होती है। जो समण समाज में पैदा हुआ है वो इसका मेंबर है और वो पहले से ही समण संघ में है। हम तो सिर्फ़ बता रहे हैं कि बुद्ध के समय का समण संघ है और आप उसके मेंबर हैं। आप तो पहले ही मेंबर हैं, वो आपका राइट रिज़र्व है। वो आपका संविधान के तहत में, जैसे संविधान में आप भारत के सिटीजन हैं, वैसे ही भारत में जो भी पैदा समण संघ है, चाहे वो देश में या विदेश में, चाहे माँ के पेट में है, चाहे वो हॉस्पिटल में है, चाहे वो सजा काट रहा है, वो सारे के सारे ही समण संघ के मेंबर हैं और इसकी कोई रसीद और इसका कोई ऑफ़िस नहीं होता, ना ही कभी होगा, ना ही इसका कोई अकाउंट खुलता है, क्योंकि संगठनों के अकाउंट खुलते हैं, समण संघ का कोई अकाउंट नहीं खुलता है। इसलिए आप गर्व से कह सकते हैं कि आप समण संघी हैं, आप संघी हैं और आप ही संघी हैं, आपके अलावा कोई और है नहीं। जो कोई ने अगर किसी ने संघ बनाया है तो वो डुप्लीकेट है, बाद में बनाया है। बुद्ध का संघ, बुद्ध का समण संघ तो यही है जिसके आप मेंबर हैं। तो आपका परिवार बहुत बड़ा है 120 करोड़ का परिवार है आपका। बस आपको समझ में नहीं आया तो आपको सिर्फ़ जागना है और ये पहले से ही स्थापित है, इसको कोई स्थापित नहीं कर रहा है। समण संघ को कोई बना नहीं सकता और इसके कोई टुकड़े कर नहीं सकता, ये इंटैक्ट रहता है। इसमें अगर 10 20 50 लोग मर जाते हैं तो भी समण संघ रहता है, हज़ार लोग भी मर जाते हैं तो समण संघ नहीं मरेगा, ये संघ वहीं का वहीं रहेगा, क्योंकि इसमें व्यक्तिवाद नहीं है, इसका कोई नेता व्यक्ति नहीं हो सकता। समण संघ में सभी लोग मिलकर फैसला करते हैं, जो जाना चाहता वो जा सकता है, जो रहना चाहता रह सकता है, मगर फैसला जो होगा वो बहुमत से होगा। इसलिए समण संघ में कभी व्यक्तिवाद नहीं आता और कभी व्यक्ति की इसमें चलेगी भी नहीं। कोई व्यक्ति अगर ये सोचे कि मैं समण संघ में आके समण संघ का नेता बन जाऊँ तो वो समण संघ से निकाला जा सकता है। समण संघ उसको निकाल सकता है, उसको समण संघ के नियम के विरुद्ध में तोड़कर उसको देश निकाला दे सकता है, यानी कि संघ से निकाला जा सकता है, उसको प्राइमरी मेंबरशिप से हटाया जा सकता है।
इसलिए जो समण संघ की परिकल्पना है वो पुरानी हमारी है, जिसपे हमारे सम्राट अशोक ने बड़ा शासन किया और 1500 साल तक राज चलता रहा। जब तक हम संगी रहे तब तक, और जैसे हमारा संघ टूटा और हम टुकड़ों में बटे, और टुकड़ों में बटने के बाद में हम सारे सारे मारे गए, तो बाबा साहब ने फिर संघ बनाया। जो भारत गणराज्य संघ है वो बाबा साहब ने बनाया, और बाबा साहब ने भारत गणराज्य संघ में फिर दोबारा से संविधान लिखा, और संविधान लिखने के बाद फिर हम तरक्की कर पाए। और इस तरक्की का फायदा ये रहा कि आज हम इंजीनियर, डॉक्टर, वकील पढ़े लिखे, वही पुराने जमाने के पढ़े लिखे जो पहले हम पढ़े लिखे थे, वो दोबारा से हो गए। इसलिए संघ में जुड़ने का फायदा ही फायदा है, संघ में जुड़ने का कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि संघ कभी आपको किसी भी हालत में कोई ऐसा काम नहीं करने देता जो कि समाज के विरुद्ध हो या समाज के लिए घातक हो या किसी व्यक्तिवाद में आता हो। ये हमेशा संघ के फेवर में, संघ के लिए, संघ का काम करता है, क्योंकि संघ संघ के द्वारा बनता है, संघ के लिए बनता है, और संघ संघ का होता है, और संघ का ही संघ होता है, संघ संघ का मालिक होता है। इसलिए हर व्यक्ति को जितनी तेजी से हो सके, एक व्यक्ति, दो व्यक्ति, तीन व्यक्ति, चार व्यक्ति, वो जोड़ते रहना चाहिए। हर व्यक्ति को कम से कम दस व्यक्ति जोड़ते रहना चाहिए। अगर हम जोड़ेंगे और जुड़ेंगे तो बच जाएँगे, क्योंकि संविधान कहता है जुड़ जाओ, जितनी जल्दी जुड़ जाओगे उतनी जल्दी मैं तुम्हारी सेवा कर दूँगा। कहीं अगर मैं ही नहीं रहा, संविधान कहता है कि अगर मैं ही नहीं रहा, यानी संविधान ही नहीं रहा और आप जुड़ गए बाद में, तो संविधान मदद नहीं कर पाएगा, क्योंकि संविधान में मत चलता है, बहुमत चलता है, वोट चलता है, संविधान में संख्या बल चलता है, और संख्या जिसकी भारी होगी संविधान उसकी बात मान लेता है। इसलिए जुड़ना जरूरी है। अगर जुड़ेंगे नहीं तो संविधान को दोष मत देना। ये मत कहना कि संविधान ने हमें बचा लेगा या संविधान ऐसा करेगा। संविधान किसी को नहीं बचाता, संविधान उसी को बचाता है जो संख्या बल लेके आता है उसके सामने। ये उसका नियम है। इसलिए अगर आप दस पांच लोग हैं और कहते हैं कि हमें संविधान बचा लेगा, नहीं बचाएगा आपको। जब तक आप इक्यावन परसेंट से ज्यादा नहीं आएंगे वो आपकी पूरी बात नहीं मानेगा, और आप सारे इकट्ठे होकर आएंगे तो आपकी बात मान लेगा। जैसे दो अप्रैल अट्ठारह को उसने आपकी बात मानी, और जैसे किसानों की बात मानी, किसान इकट्ठे होकर आए तो उनकी बात मान ली संविधान ने। आप अगर इकट्ठे हो जाएंगे तो जिंदगी में आपकी कोई बात कटेगी नहीं, आप जैसा चाहेंगे वैसा करेगा संविधान। इसलिए संविधान इससे पहले खत्म हो, आपको इकट्ठा होना पड़ेगा। हर व्यक्ति को काम करना पड़ेगा, हर व्यक्ति को लगना पड़ेगा। कुछ लोग समण संघ में एक्टिव होते हैं जो ज्यादा काम करते हैं, कुछ लोग सदस्य जो नॉर्मल होते हैं, मगर काम सबको करना पड़ेगा। जो ज्यादा काम करना चाहते हैं वो यहाँ अपना नाम, अपना फोन नंबर बता दें मेरे इस, इसके बाद में कि हम ज्यादा काम करना चाहते हैं, तो जो बाकी साथी हैं वो आपका नाम लिखेंगे। पैसा कोई किसी से लेना देना है नहीं, ना ही किसी को देना है। समण संघ में ना पैसा लिया जाता है ना दिया जाता है, पब्लिक से कोई पैसा नहीं लिया जाता। इसका बहुत थोड़ा सा खर्च होता है, वो सब इसके मेंबर आपस में उठा लेते हैं और बहुत प्यार से और परिवार के साथ रहते हैं। इसलिए जिद्द है जुड़ने की, और जुड़ेंगे तो जीतेंगे, और जुड़ेंगे तो बच्चों को बचा पाएंगे, वरना दस साल के बाद हम वहीं पहुंच जाएंगे जहां से बाबा साहब ने हमको उठाया था। आगे हांडी होगी थूकने के लिए और पीछे झाड़ू होगी, और इस बार मरे हुए जानवर का मांस भी नहीं मिलेगा खाने के लिए, जान बचाने के लिए। स्थिति बहुत ज्यादा खराब हो जाएगी। और अगर जुड़ गए तो देखिए थोड़े से जाट और थोड़े से सरदार हैं, कितनी मौज करते हैं, सब कुछ उनके हाथ में। हम उनसे भी ज़्यादा मौज करेंगे अगर हम जुड़ गए। इसलिए जहां जहां जुड़ेंगे वहां वहां जीतेंगे। जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं। जुड़ेंगे जीतेंगे, जिद्द है जुड़ने की, जिद्द है जिंदा रहने की। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Sadhu, sadhu.